तुर्की में भारत का पराक्रम, घंटों में खड़ा कर दिया हॉस्पिटल, महाविनाश में भारती सेना बनी देव दूत, फील्ड हॉस्पिटल में घायलों का इलाज शुरू, चंद घंटों में भारती सेना ने तुर्की में खड़ा कर दिया 30 बैड का हॉस्पिटल, घायल इनों के इलाज में जुटे भारती डॉक्टर्स भारत कर रहा है सबसे आगे आकर मदद भारत ने चलाया ओपरेशन दोस्त एर्दवान भी बोला थैंक यू मोदी जी तो दोस्तों तुर्की और सीरिया में जो भीशन भुकम पाया था उसके बाद वहाँ पर रेस्क्यू और बचाव उपरेशन जारी है तुर्की और सीरिया में जो रेस्क्यू और बचाव उपरेशन चल रहे हैं दोस्तों उसमें पूरी दुनिया के देश तुर्की और सीरिया की मदद कर रहे हैं और दोस्तों इसमें भारत भी आगे आकर बढ़ चड़कर दोन देशों की मदद कर रहा है भारत में एंडिया रेफ के जवानों को ऑपरेशन दोस्त के तहट दिन रात लोगों को मलबे से निकालने में जुटे हैं तो वहीं भारते सेना ने तो दोस्तों कमाल ही कर दिया है भारते सेना ने तुरकी में एक फील्ड हॉस्पिटल भी बना दिया है जी हां दोस्त बारते सेना ने अबूत पूर्व काम करते हुए तुरकी में केवल कुछ ही घंटों में सेना के जाबास सिपाहियों ने इस 30 बेड़ वाले हॉस्पिटल को तियार कर दिया है जिससे कि दोस्तों पूरी दुनिया भी हैरान रहे गई है पूरी दुनिया से राहत सामगरी और द पजबूर हो गए है इस अस्पताल में 13 डॉक्टर्स और कई पैरामेडिक समेत 90 लोगों की मेडिकल टीम मौजूद है आपको बता दे दोस्तों की यह वही तुरकी है जो कश्मीर के मामले में हमेशा पाकिस्तान का साथ देता आया है और हमेशा कहता आया है कि कश्मीर पाक तुरकी की मदद कर रहा है ऐसे में दोस्तों तुरकी को शरम आना तो लाजमी ही है क्योंकि जिस भारत को तुरकी अपना दुश्मन समस्ता था वही भारत अब तुरकी की आ गया कर बढ़ चड़ कर मदद कर रहा है आपकी दोस्तों इसके बारे में क्या राय है और दोस्तो हमारे जवान जो तुर्की में राहत का कारे कर रहे हैं उसके लिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में जै जवान और जै हिंद जरू लिखिए हम सब जानते हैं दोस्तों कि तुर्की और सीरिया में 7.8 तीवरता का भुकम पाया था भुकंब का केंदर तुर्की और सीरिया के बॉर्डर के पास था ऐसे में दोनों देशों में भारी तबाही हुई है तुर्की और सीरिया में अब तक भुकंब से 15,000 लोग मारे जा चुके हैं दोस्तों तुर्की में अब तक 12,391 लोगों की मौत हुई है जबकि सीरिया में 2900 लोगों से जादा ने अपने जान गवा दी है तुर्की और सीरिया में भुकंब से तबाही अभी भी जारी है और इसी बीच भारते सेना और NDRF की टीमों ने दोस्तों तुर्की में मोर्चा संभाला हुआ है बारते सेना ने भुकंब से प्रवाविट जो इलाका है दोस्तों वहाँ पर एक फील्ड हॉस्पिटल बनाया है फील्ड हॉस्पिटल जो है दोस्तों किसी एमरजेंसी या आपदा के टाइम पर बनाया जाता है और भारते सेना दौरा बनाए गए इसी फील्ड हॉस्पिटल में घायलों का इलाज लगातार जारी है सेना के साथ साथ दोस्तों एंडियारेफ की टीमें भी रेस्क्यू में जुट गई है एंडियारेफ की तीन टीम जो है दोस्तों वहाँ पर अलग अलग छेतरों में इमारतों और बिल्डिंग जो टूट गई है उनके मलबों में से दोस्तों जिन्दा लोगों को तलाश रही है आपको बता दे दोस्तों कि भारत ने तुरकी और सीरिया की मदद के लिए ओपरेशन दोस्त चलाया है और भारत के इसी ओपरेशन दोस्त के तहट तुरकी और सीरिया को विशेश मदद भेजी जा रही है बारत की और से जो NDRF की टीमें दोस्तों रेस्क्यू के लिए भीजी गई है इन टीमों में विशेश रेस्क्यू डॉग स्क्वाड भी शामिल है इसके अलावा भारते सेना की मेडिकल टीम भी तुर्की पहुँच चुकी है बारते सेना ने हताई शहर में फील्ड हॉस्पिटल बनाया है जहां लगातार घायलों का इलाज जारी है इतना ही नहीं NDRF की टीमें भी रेस्क्यू अभियान चला रही है कडाके की थंड और जबरदस्ट बर्फबारी के चलते तुर्की में दोस्तों रेस्क्यू अपरेशन जो है वो काफी कठिन होता जा रहा है लेकिन दोस्तों भारते जाबाज भी हार मानले का नाम नहीं ले रही है वो दोस्तों मदद की इस घड़ी में तुर्की और सीरिया की जम कर मदद कर रही है भारत के साथ सा सत्तर देश भूकंब पीडितों की मदद कर रही है और इस भीशन मार से जहल रहे तुरकी को भारत समेथ 14 अंतरराष्ट्री संगठोनों ने मदद का हाथ बढ़ाया है भारत सरकार ने तुरकी के प्रभावित छेत्रों में बचाव और राहत अभ्यान चलाने के लिए गाजियबाद और कोलकाता बेस से एंडियारिफ की तीन टीमों को तुरकी भेजा है विदेश मंतरारे ने बताया कि तुरकी के भूकंप प्रभावित हिस्सों में फसे ये भारतिय सुरक्षित हैं लेकिन एक भारतिय लापता है भारत सरकार तुरकी में लापता भारतिय के परिवार के संपर्क में बना हुआ है भारत ने मुकंप गरस्त तुर्की और सीरिया की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाया है आपको बता दे दूस्तों कि तुर्की में रह रहे भारतियों की संख्या 3,000 है और ये सब ही सुरक्षित हैं भारत ने दोस्तों जो मदद भेजी है उसमें चार सैनने विमानों से तुर्की को राहत सामगरी एक मोबाइल अस्पताल खोज और जाँच दल भेजे हैं भारते सेना ने दोस्तों फील्ड ऑस्पिटल बनाया है उसमें सरजरी और एमर्जेंसी वाड भी है भारत से लगातार वहाँ पर राहत सामगरी भेजी जा रही है विदेश मंतरी एस जैशंकर ने भी ट्वीट करके राहत कारेयों की जानकारी दी है उन्होंने कहा कि सेना ने एमर्जेंसी वाड के साथ साथ एक्सरे लैब और मेडिकल स्टोर हैं उन्होंने कहा कि ओपरेशन दोस्त के तहत सेना की टीम 24 इंटू 7 काम करके प्रभावित लोगों को राहत मुहिया करा रही है विदेश मंतराल ने साथ ही साथ दोस्तों कहाए कि भारत ने वायु सेना के पांच C-17 विमानों से धाइसो से जादा कर्मियों विशेश उपकरण और अन्य सामगरी तुर्की भीजी है जिसका कुल वजन 135 टन है भारती सेना ने भी हाल ही में टूटर पर एक तस्वीर साजा की जिसमें एक महिला फील्ड ऑस्पिटल में ड्यूटी परतेनाद सेना के एक कर्मी को गले लगा रही है इस बीच भारत में सीरियाई दूतावास ने एक अपील जारी करके मदद मांगी है भारत ने मंगलवार को सीरिया के लिए भी राहत सामगरी भेजी है भारत की और से दोस्तों है जो अभूतपूर मदद तुर्की और सीरिया को की जा रही है इसके बाद United Nations ने भी परधानमंत्री मोदी और भारत की तारीफ की है। भारत दोस्तों एक ऐसा देश है जो दोस्तों का दोस्त यारों का यार है। अपने दोस्तों का तो वो दोस्त है ही साती सात मुश्किल में फसे अपने दुश्मनों की भी भारत जम कर मदद करता है। भारत के इनी परहासों की वजए से पूरी दुनिया भी इस समय भारत के आगे नतमस तक हो चुकी है। और संकट की इस घड़ी में हम सब तुर्की और सीरिया के साथ हैं। जैहिंद। तो दोस्तों वीडियो में हमारे पास आपके लिए एक जरूरी इंफॉर्मेशन है। दरसल आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन खोलेंगे तो देखेंगे कि उसमें इंडियन आर्मी के साथ साथ और भी बाकी मर्चंडाइज के लिंक्स दिये गए हैं। आपको अगर हमारा काम पसंद आता है तो जरूर आप उन लिंक्स पे क्लिक कीजिए और ये प्रोड़क्स खरीद कर आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। धन्यवाद झाल